नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर, जहां पर आपको स्टॉक मार्केट की लेटेस्ट न्यूज मिलती रहती है। दोस्तों, हम बात करने जा रहे हैं RELIANCE SHARE के बारे में। वहां पर जो बड़ी न्यूज सामने आ रही है, दो से तीन न्यूज आगे आ रही है, जिसकी वजह से आने वाले वीक के जो इसका ट्रेड है उस पर असर पड़ सकता है। और रिलायंस में अब सबसे बड़ा सवाल यह है कि काफ़ी दिनों तक 2100 से 2250, कभी-कभी 2300 इस रेंज में घूमने के बाद आखिर आगे क्या होगा? एक बड़ी रैली दोबारा आएगी या फिर रिलायंस एक अच्छा करेक्शन देगा और उसके बाद ऊपर की तरफ चलेगा? तो ये एनालाइज करना जरूरी है और आज यही सब देखेंगे हम। तो वीडियो शुरू करने से पहले बोलना चाहूंगा, जो लोग चैनल पर नए हैं वो सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको share market latest news and analysis मिलता रहे। तो लास्ट क्लोजिंग की बात करें तो आप देख सकते हैं रिलायंस तकरीबन 2200 के आसपास के लेवल पर बंद हुआ है। सेंसेक्स में दोबारा तेजी आई, सत्रह रुपए ऊपर था रिलायंस। तो रिलायंस को जो चीज मेन इफेक्ट करेगी आप जानते हैं वो है ओवरऑल जो मार्केट है। आप देख सकते हैं सेंसेक्स 835 पॉइंट ऊपर था, इसलिए तेजी आई। अभी पहले तो मार्केट्स को प्रूव करना होगा कि अब बुलिश मोमेंटम सामने आ गया है। और जहां तक ये 835 पॉइंट बिल्कुल जस्टिफाई करते हैं कि काफी ज्यादा तेजी आ चुकी है मार्केट में वापस, पर फिर भी दोस्तों दो कारण है। पहला कि अभी मार्केट्स को काफी जल्दी ऊपर जाना होगा। फिलहाल तो मार्केट को 11,200 का लेवल ब्रेक करना होगा, निफ्टी का चार्ट है। और उसके बाद मार्केट जो प्रीवियस हाइस थे, पहला आप देख सकते हैं तकरीबन ग्यारह हजार साढ़े पाँच सौ के आसपास और दूसरा हाई आप देख सकते हैं ग्यारह हजार सात सौ सत्तर के आसपास। तो ये लेवल्स मार्केट को ब्रेक करने पड़ेंगे तभी यहाँ बुलिश मोमेंटम आएगा। तो इसको लीड करने वाला रिलायंस जरूर हो कि वहां सबसे ज्यादा पॉजिटिविटी जो न्यूज बनी हुई है आगे लेकर जिस बिजनेस के बारे में लोग सबसे ज्यादा ऑप्टिमिस्टिक हैं वो रिलायंस ही है, क्योंकि ऑलरेडी इतने अच्छे अच्छे प्लान्स, अच्छे अच्छे इन्वेस्टमेंट्स आगे रख दी हैं। तो जब एक गिरावट आई थी तो रिलायंस एक ऐसा शेयर था जहां पर हमें भारी गिरावट देखने को नहीं मिली। अभी हाल ही में जब निफ्टी 11,700 से लगभग 10,880 के लेवल को टच कर कर आया था। तो फिलहाल पहला फोकस हमारा होना चाहिए मार्केट्स बुलिश है या नहीं। अमेरिकी बाजार भी फ्राइडे को ऊपर की तरफ बंद हुए हैं, पर दोस्तों फ्राइडे का सेशन था, दो दिन छुट्टी है, बीच में काफी कुछ चेंज हो सकता है। तो मंडे को अब देखना पड़ेगा कि क्या मार्केट्स बुलिश रहते हैं कि नहीं। तो ये मेन कारण होंगे। तो पहले हम न्यूज देख लेते हैं रिलायंस को लेकर क्या आ रही है, उसके बाद हम रिलायंस के चार्ट का एनालिसिस करेंगे। तो आप देख सकते हैं Reliance retail ventures limited, Reliance का रिटेल आर्म अभी फोकस में है टेक्नोलॉजी आर्म में स्टेक सेल के बाद। वहां पर दो कंपनी जिन्होंने जियो में इन्वेस्ट किया था, सिल्वर लेक एंड केकेआर, उन दोनों ने रिटेल सेक्टर में भी अपना इन्वेस्टमेंट ले लिया है। पर आगे खबर आ रही है कि private equity firms General Atlantic और टीपीजी दोनों टॉक्स में है reliance retail में स्टेक बाई करने के लिए। तो दोनों तकरीबन वन बिलियन डॉलर ईच यानी साढ़े सात हजार करोड़ रुपए के आसपास ये दोनों फर्म्स डालने की बातें कर रहे हैं reliance retail के बिजनेस में। आप देख सकते हैं कि मार्च के बाद रिलायंस अपने पुराने लेवल से बहुत ऊपर चला गया था, जहाँ से गिरावट हुई थी, क्योंकि एक बड़ी बड़ी न्यूज़ आई थी। तो यहाँ पे अगर रिलायंस ने सितंबर क्वार्टर जो अभी खत्म होगा, वहाँ पर अच्छे रिजल्ट्स दे दिए, उसके साथ साथ ये डील्स आती रही तो आप देख सकते हैं आगे 2400 2500 का लेवल नज़र में आ रहा है। अगर फ़िलहाल का लेटेस्ट हाई ब्रेक कर दिया रिलायंस के शेयर ने तो। के के आर ऑलरेडी साढ़े पाँच हज़ार करोड़ डाल चुका है, सिल्वर लेक साढ़े सात हज़ार करोड़ डाल चुका है रिलायंस के रिटेल बिज़नेस में। वहाँ पर ये दो बड़ी डील्स और आ गई तो ज़रूर स्टॉक को बूस्ट मिलेगा। और साथ में हमने डिस्कस किया कि बुलिश रहा, अगर मार्केट ऊपर की तरफ़ गया, चालीस हज़ार की तरफ़ चलने लगा तो उसके बाद हमें ज़रूर तेज़ी देखने को मिलेगी। और रिलायंस की जैसी सॉलिड प्रेजेंस है मार्केट में, वहाँ पर ऐसा स्टॉक बन चुका है जिसको बाय ऑन डिप्स करना चाहिए। बाय ऑन डिप्स का मतलब ये नहीं दोस्तों, दो, पाँच, सात परसेंट गिर जाए तो खरीद लो। जब एक मार्केट में गिरावट आती है, जैसे अभी आई तो वहाँ पर पंद्रह से बीस परसेंट नीचे जाते हैं स्टॉक्स, तब ऐसे स्टॉक्स को बाय करना चाहिए ताकि आप अपनी एवरेज भी नीचे ला सके, आप इस शेयर में अपनी होल्डिंग बढ़ा सके आगे फ्यूचर टर्म के लिए, लॉन्ग टर्म के लिए। और जो दूसरी न्यूज़ आ रही है दोस्तों, वो काफ़ी कुछ चेंज कर सकती है। अगर रिलायंस के जियो का टेक्नोलॉजी प्लेटफॉर्म है वो फोकस में है इस न्यूज़ में, तो पबजी आप जानते हैं काफ़ी फेमस गेम है इंडिया का, जो अभी बैन हो गया था, और रिलायंस जियो टॉक्स में है अभी पबजी को वापस लाने के लिए इंडिया के अंदर। तो प्रॉब्लम्स आगे बताई गई थी जब गवर्नमेंट ने बैन किया था कि इंडिया की सॉवरेनिटी और इंटेग्रिटी के खिलाफ है जो पबजी जिन एक्टिविटीज़ में एंगेज्ड है, तो उसको लेकर पबजी को बैन कर दिया गया था। पर अब रिलायंस जैसा चेहरा, एक रिलायंस जैसा बड़ा ब्रांड पबजी को वापस लेकर आएगा तो आप देख सकते हैं वापस ट्रस्ट बन जाएगा इसके ऊपर। और पबजी ने ऑलरेडी टेंसेंट गेमिंग उनसे होल्डिंग्स ले ली थी इस गेम को आगे चलाने की। तो अब अगर इंडिया में रिलायंस के थ्रू चलाया जाता है तो इसमें दो तरीके बताए जा रहे हैं किस तरीके से आगे आ सकता है ये गेम इंडिया में। या तो आप देख सकते हैं फिफ्टी फिफ्टी स्प्लिट हो कि पबजी में और रिलायंस में फिफ्टी फिफ्टी स्प्लिट हो जाए गेम, और उसके अलावा जो दूसरा ऑप्शन है वो है कि रिलायंस जियो गारंटी करे पबजी को कि वो कुछ फिक्स नंबर ऑफ यूजर्स उनके गेम पर लेकर आएगा हर मंथ हर हफ्ते, जिस हिसाब से डील होगी। तो आप देख सकते हैं पबजी जो सिर्फ इंडिया से हजारों करोड़ कमा रहा था एक साल के, वहां पर रिलायंस का डील होगी तो उसके रेवेन्यूज में कितना ज्यादा इंक्रीज देखने को मिलेगा। और साथ में रिलायंस की ऑलरेडी प्रेजेंस है इंडिया के टेक्नोलॉजी सेक्टर में, सब्सक्राइबर्स काफी हैं जो लगातार इंक्रीज होते जा रहे हैं। और एक और जो न्यूज आई थी हाल ही में, आपने शायद ध्यान दिया होगा कि रिलायंस अब नए स्मार्टफोन्स दे रहा है सस्ते दाम पर यूजर्स का, उनका एम है तकरीबन 20 करोड़ यूजर्स का, तो वहां पर खुद ही सर्विस प्रोवाइड करेगा रिलायंस अगर, और उस पर ऐसे गेमिंग और आगे ला देगा, तो आप देख सकते हैं कि आगे किस तरफ जा रहा है रिलायंस और कैसे डाइवर्सिफाई कर रहा है अपने बिजनेस को। पहले जो सिर्फ केमिकल पेट्रोकेमिकल सेक्टर में, ऑयल सेक्टर में फोकस रहता था। और अभी हाल ही में सत्या नडेला माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ से बात करते हुए मुकेश अंबानी जी ने कहा भी था कि gaming will be bigger than music, movies and television shows put together, यानी आप म्यूजिक को, मूवीज को, टेलीविजन शोज को साथ में मिला दें उससे भी बड़ा होने वाला है गेमिंग आगे आने वाले टाइम में। अगर उनका फोकस सही में गेमिंग पर है तो आप देख सकते हैं कि कितना आगे जा सकता है रिलायंस का बिजनेस और डीप रूट्स में घुस सकता है इंडिया के बिजनेस में। साथ में एक और न्यूज आ रही है दोस्तों, इसके अनाउंसमेंट पहले हो चुकी थी कि सिल्वर लेक इन्वेस्ट करेगा reliance retail में साढ़े सात हजार करोड़ और अब आज के दिन reliance retail को साढ़े सात हजार करोड़ रुपए मिल चुके हैं, उनके पास आ चुका है ये पैसा। तो अब डील पूरी कंफर्म हो चुकी है और फाइनलाइज हो चुकी है। तो ये आज लेटेस्ट न्यूज आ रही है। वहां पर सिल्वर लेक को 1.75% स्टेक मिल जाएगा रिलायंस के रिटेल में, जो 4.21 लाख करोड़, चार लाख इक्कीस हजार करोड़ पर वैल्यू रखता है। तो चलिए अब चार्ट देखते हैं रिलायंस का। तो रिलायंस ने हाल ही में एक बहुत अच्छे लेवल से बाउंस बैक किया है, जहां पर मार्केट ने बाउंस बैक किया। आप देख सकते हैं ये लेवल पहले एक टॉप हुआ करता था जो रेजिस्टेंस की तरह काम किया था जुलाई में, और उसके बाद आप देख सकते हैं सेकंड टाइम अगस्त के एंड में। तो इस लेवल से रिलायंस ने बाउंस बैक किया है। तो अगर यहाँ से रिलायंस का बुलिश मोमेंटम शुरू होता है, हमें अगले एक या दो दिन की कैंडल बुलिश बनती दिखती है, तो सीधा हमारा अगला टारगेट होगा तेईस सौ सोलह रुपए का, क्योंकि यहाँ पर सबसे बड़ी बुलिश कैंडल बनी थी, उसके बाद से रिलायंस का शेयर इसके ऊपर सस्टेन नहीं कर पाया था और फिर नीचे गिर गया था। तो पहला हमारा टारगेट होना चाहिए तेईस सौ सोलह रुपए का, और उसके बाद रिलायंस अगर इस लेवल को ब्रेक करता है, आप देख सकते हैं तेईस सौ साठ के आसपास, तब आप इसमें ऊपर की तरफ तेजी मान सकते हैं कि अभी चौबीस सौ के आसपास के लेवल को टच कर कर जरूर आएगा। तो वो तो हम आगे डिस्कस करेंगे। फिलहाल रिलायंस के लिए अगला जो टारगेट है वो है तेईस सौ सोलह रुपए के आसपास का। और डाउन साइड की बात करें तो एक या दो दिन नहीं, तकरीबन डेढ़ से दो महीने रिलायंस एक ही रेंज में चला है, अच्छा कंसोलिडेशन लिया है, जहां पर पुराने शेयर्स ने नए शेयर होल्डर से हाथ बदले हैं। तो आप देख सकते हैं एक अच्छा सपोर्ट क्रिएट हो गया है इस प्राइस बैंड के अंदर अगर हम देखें तो, तो तकरीबन 2050 के आसपास। आप नीचे वॉल्यूम्स पर ध्यान दीजिए कि जहां जहां वॉल्यूम्स तेज हुई हैं वहां पर ये प्राइस तकरीबन यहाँ आप देख सकते हैं दो हज़ार पचास, दो हज़ार छप्पन वॉल्यूम्स एक इंक्रीज हुई थी इस लेवल पर। वहां पर आप प्राइस देखिए तो 2020 से बाउंस कर कर वापस 2146 तक गया था। और थर्ड टाइम आप देखिए अभी लेटेस्ट जो वॉल्यूम्स में इंक्रीज आया है वो भी बाउंस आपको तकरीबन 2080 के प्राइस से दिखा था। तो इन तीनों का अगर हम लेवल लगाएं तो तकरीबन 2050 का लेवल एक बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है रिलायंस के लिए, पर फिलहाल वो काफ़ी नीचे अभी के प्राइस से। तो उससे पहले का जो लेटेस्ट सपोर्ट होना चाहिए वो है दोस्तों जो फिलहाल का लेवल है जहां पर रिलायंस अभी है, plus minus five to ten rupees कर सकते हैं आपकी ऑलरेडी स्टॉक में काफ़ी तेजी आ चुकी है। इक्कीस सौ अस्सी से लेकर 2200 का लेवल काफ़ी इंपॉर्टेंट सपोर्ट है अभी रिलायंस के लिए, क्योंकि यहाँ पर जो बाउंस आया था उसके बाद नीचे आने के बाद रिलायंस ने ब्रेक नहीं किया है, और अगर ब्रेक कर देता है तो वही उम्मीद रहेगी कि कोई बड़ी न्यूज़ नहीं आती तब तक रिलायंस ये प्राइस बैंड जो आपको दिख रहा है इसके बीच में ही चलेगा। नीचे की तरफ आने के कोई संकेत नहीं है रिलायंस में जब तक ग्लोबली कोई बुरी न्यूज़ नहीं आती है ओवरऑल मार्केट्स के लिए, जैसे अभी फिलहाल में आई थी। उसके बाद अगर ऐसा हुआ तो हमें रिलायंस नीचे जाता दिख सकता है। जो हमारा पहला टारगेट होगा, पहला सपोर्ट होगा, वो होगा उन्नीस अड़तीस रुपए का, पर फ़िलहाल वो बहुत दूर है और ऐसी कोई आशा नहीं है कि फ़िलहाल के टाइम में रिलायंस इस लेवल को टच करेगा। तो मुझे लगता है कि इस प्राइस पे नहीं तो भी आप अगर इस प्राइस रेंज के बीच में 2100 के आसपास 2150 के आसपास आता है वहाँ पर भी आप बाई कर सकते हैं रिलायंस को। टाइम के बाद जो रिलायंस ने गोल सामने रखे हैं अपने जियो प्लेटफॉर्म में और रिटेल सेक्टर में जो प्लान्स आगे रखे गए हैं, वहाँ पर जैसे वो सक्सेसफुल होते दिखे तो रिलायंस आगे की तरफ़ ढाई हज़ार सत्ताईस सौ इन लेवल्स की तरफ़ आगे बढ़ेगा। डिमांड में काफ़ी ज़्यादा है शेयर्स, फ्यूचर प्रोस्पेक्टस काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। तो RELIANCE Stock ऐसा है दोस्तों जो बाई ऑन डिप्स की राय है, अगर हम मोटा मोटा ब्रीफिंग करें क्या बात की हमने, और उसके अलावा लॉन्ग टर्म के लिए काफ़ी अच्छा शेयर साबित हो सकता है रिलायंस। इंडिया की बिगेस्ट कंपनी है वहाँ पर तो ऑलरेडी काफ़ी एडवांटेज है रिलायंस को पब्लिक सेंटीमेंट में भी और फाइनेंशियली भी। तो अभी फ़िलहाल के रिजल्ट्स आएँगे, वो काफ़ी कुछ बता देंगे कि पेट्रोकेमिकल सेक्टर अभी कितना पानी में है, क्योंकि वहाँ से तो रिलायंस को फ़िलहाल अभी नुकसान होने का उम्मीद है। नुकसान मतलब लॉस नहीं, नुकसान का मतलब कि पहले जितने प्रॉफिट की अनुमान लगाते थे उससे थोड़ा कम आएगा, जैसे ऑयल के प्राइसेस में फ़र्क पड़ा है और डिमांड में भी। हालाँकि लॉकडाउन खुल गया है, लेकिन फिर भी डिमांड अभी पहले जैसी नहीं हुई है, उसमें अभी दिसंबर 2020 तक का टाइम ज़रूर लगेगा पहले वाले लेवल्स को देखने में, इसलिए अभी रिलायंस अपने दूसरे सेक्टर्स को आगे पुश कर रहा है। तो ये थी दोस्तों रिलायंस इंडस्ट्रीज से related latest news and analysis. Video पसंद आए तो लाइक कीजिए और ऐसी और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।